बच्चों आज हम कुछ परिस्थितियों की कल्पना करते हैं जैसे किसी जंगल में एक शेर हो या किसी द्वीब पर सिर्फ एक बाज हो या बरफीले पहाड पर सिर्फ एक वाइट बीयर हो या फिर किसी एक मैदान में गाय हो या किसी ऐसी जगह में सुनसान जगह में किवल एक ही मनुश्य हो तो कल्पना करिए ये कितने दिनों तक जीवित रह सकते हैं शायद दो दिन शायद चार दिन या हो सकता है एक हफते के लिए तो कोई भी जीव जो है वो अकेला नहीं रह सकता जीवों का आपस में संबंध होता है वो एक दुसरे के साथ ही रह सकते हैं और फिर बड़ी बात है कि जीव का जो जिस जगह पर रहता है जिस वातावरण में रहता है उसके साथ भी संबंध होता है कनेक्शन होता है तो इसलिए जीव जो है वो आपस में रहते हैं और जो आपस में क्या संबंध होता है कैसे एक दुसरे को प्रभावित करते हैं इन सब बातों की जानकारी जो है आज हम पारिस्तितिक तंत्र के अंतरगत करेंगे तो यदि पारिस्तितिक तंत्र की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि एकोलोजी के अंतरगत जो है जीविग्ञान की वह शाका है, जिसके अंतरगत हम जीवों का और आपस में और प्रकृती से क्या समबंध है उसका अध्यान किया जाता है. क्योंकि आप जानते हैं बाइलोजी के ऐसी कई सारे ब्रांचे से जिसके अंदर गर्ट पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट का अध्यान किया जाता है तो इकोलोजी यह है तो इकोलोजी जो यह शब्द है इसको सबसे पहले अर्नेस्ट हैकल ने 1866 में यह वर्ड का यूज किया थ जिसमें हम किस की बात कर रहे हैं पर्यावरन की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें पर्यावरन भी जानना होगा कि पर्यावरन किसे कहते हैं तो आप जान रहे हैं कि पर्यावरन दो शब्दों से मिलकर बना होता है परीधन आवरन तो आपके चारों और का वातावरन जहा और साथ ही यह जीव जो है छोटे से लेकर बहुत बड़े तक यह जो अजयवी घटक है जासे मिट्टी है चटान आप देख रहे हैं नदी है हवा है पानी है तो इनका इनसे संबंध होता है और इनकी जो प्रक्रियाएं होती है यह भी पर्यावरन को प्रभावित करती है पर अब हम तीसरी बात करते हैं Biosphere की यानि जीव मंडल की, आप जानते हैं कि पृत्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन पाया जाता है, अब पृत्वी में आप कलपना करिए कि कहां कहां जीवन पाया जाता है, आप मोटे तौर पर देखते होंगे कि जमीन में या मैदान म कई सारे जीवों को आप देखते हैं या फिर हावा में आप जीव देखते हैं उड़ते वे पक्षी देखते हैं या फिर पानी में बड़ी-बड़ी मचलियां देखते हैं मगरमक्च देखते हैं या और भी बहुत सारे जीवा पानी में देखते हैं तो यह जो भी हम देख र आप तो मोटे तोर पर आखे आपके जाती हैं वहीं तक देख सकते हैं लेकिन कई ऐसी जगहें हैं जहां पर जीवन भी संभाव है जैसे कि बर्फ के नीचे भी जीवन संभाव है कई छोटे-छोटे और बियों हैकरे जाते हैं यह तो जिवत रह सकते हैं तो जाहां भी जीवन की संभावना हैं उसको हम बाइयोस्फियर आप हम एक लाजी की बात करते है Almost की बात करते हैं अब प्रित्वी में ऐसे कई बड़े बड़े भू भाग हैं जहां कहना चाहिए वहां की भौगलिक स्थिती कंडिशन वहां की जलवायू या मौसम और वहां के जीवों में जो है वो समानता होती है जिसको बायों कहा जाता है मतलब एक बहुत बड़ा चेत्र है जिस चेत्र की भौगलिक दशाएं वहां की जलवायू वहां का मौसम और वहां के जीवों में समानता तो उस चेत्र को बायों कहते हैं जैसे कुछ हम इसके एक्जाम्बल की बात करते हैं तो एक मरुस्थली बायों है सदाबहार वर्शावन वाला बायों है सागरी बायों है टुन्डरा बायों है और सवाना बायों है तो यदि हम एक बायों की बात करें चलिए अगर एक डेजर्ड बायों की बात करते हैं तो डेजर्ड बायों की वहां की जो कंडिशन्स होगी वहां की जो जलवायू होगी वहां का जो मौसम होगा वो हर जगह वो समानता होगी और फिर यदि वहां के जीवों की बात करेंगे तो चाहे पेड़ पौधियों चाहे जीवों की बात करेंगे एनिमल्स की बात करेंगे तो उनमें भी कहीं न कहीं ऐसी समानताइं मिलेंगी कि जो वहां के वातावरन से अन तो जैसे वहां आप पेड़ पौधों को देखते होंगे तो वहां कि जो पौधे हैं उनकी पतियां जो होती है यहां तो काटेदार होती है यहां चोटी होती है यहां कि स्टेम की बात करें तो वह फ्लेशी होते हैं ताकि वह पानी को सेव करके रखतें क्योंकि डेजर्ट प करते हैं तो जैसे अगर हम एक जीव की बात करते हैं पर्टिकुलर एक जीव जो है आप ये देख रहे हो अब एक जीव जो है उसकी जो कहीं सारी संख्या है वह क्या बनाती है पॉपूलेशन बनाती है यानि समस्टी बनाती है समस्टी को आपने पिछले चैप्टर में भी आपने पड़ा है अब यह पॉपूलेशन जो है आप देख रहे हो कि एक की पॉपूलेशन है वह दूसरे के साथ रह रही है मतलब अगर एक किसी पर्टिकुलर स्थान की बात कर तो भarity होते हैं तो वहां कहते हैं समुदाय याँ कम्यूलिटी कहते हैं अब हम आगे एक बात और बढ़ते हैं एको सिस्टम की कि जो यह जीव हैं वहां पर मिट्टी भी है हवा भी है पानी भी है प्रकाश भी है तापकरम भी है तो यह जो है अजैविक पदार्थ कहलाते हैं यह भी वहां पर मिलकर जो यानि जैविक घटक और अजैविक घटक मिलकर पारिस्तिक तंत्र बनाते हैं तो वो एको सिस्टम बना लेते हैं अब कई सारे एको सिस्टम मतलब एक घास का एको सिस्टम हो सकता है एक तालाब का हो सकता है जंगल का हो सकता है खेत का हो सकता है तो कई सारे एको सिस्टम जो है वो मिलकर बायो स्फियर बनाते है पहले बायोम बनाएंगे और बायोम के बाद बायोस्फियर बनाएंगे तो इस तरीके से जो एक्चुली हमारे चैप्टर का जो मोटो है वो पारस्तितिक तंत्र है वो पारस्तितिक तंत्र कैसे बनता है इसके कौन से प्रकार होते हैं और कैसे कौन से जीव एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, इसका हम विस्तरित अध्यन करेंगे। पारिस्तितिक तंत्र को सबसे पहले एजी टैंसले ने इस शब्द का प्रयोग किया था, 1935 में, उनके अनुसर देखा जाये तो पारिस्तितिक तंत्र है क्या, तो उनने बतलाया था कि पारिस्तितिक तंत्र वातावरन के सभी अजैविक और जैविक घटकों के पून समन्वे इसे बनी प्रणाली है, और यदि पारिस्तितिक तंत्र को सरल शब्दों में देखा जाये, तो अजैविक घटक और जैविक घटकों की अंतर क्रिया के फलसुरूप जो तंत्र बनता है, उसको ही पारिस्तितिक तंत्र कहते हैं, और प्रित्वी एक बहुती विशाल पारिस अब यदि हम इसको बहुत अच्छे से देखें तो इसके सरचना और घटक क्या है, यानि पारिस्तिक तंत्र के जो उसकी सरचना है और घटक वो किन घटकों से मिलकर बनी होती है, तो उसको यदि हम देखते हैं, तो जिन घटकों से वो बना होता है, उसको ही पारिस्तिक घ गटकों की बात करते हैं यानि यह फंक्शनली और इस्ट्रॉक्टरली दो भागों में डिवाइड रहते हैं यदि हम फंक्शनली देखें कि कारियात्मग द्रिश्टी से यह कौन से 2 घटकों से मिलकर बना होता है तो एक को कहते हम स्वापोशी और दुसरे सवर्मगहने बना सकते हैं दूसरा घटक है परपोश में यानि हेटो टॉफी तो हेटो टॉफी कियों जो आटो टोफ वक्तव डिपेंडेंट रहते हैं यानि जो प्रत्यक्ष रूप से पेड़ पौधों पर डिपेंडेंट रहते हैं या इओंधे देखा जाये तो दो भागों में गया अगर हम सनचना रूप से देखें तो परस्तिक जो है उसको poor जाले वल्ज़क में तो आजएविक और जाविक को यदि हम चाट के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो देखें कि jaric के गटक और जल्वाईवे घटक है तो कार्बिनिक घटक में क्या क्या आ रहा है कार्वाइडड आ रहा है आप देख रहे हो फैट है प्रोटीन है लिपिड है और यदि हम अकार्बनिक की बात करते हैं तो जिसमें है कैल्शियम है फॉस्पोरस पोटेशियम आइरन है पानी है और ऑक्सिजन है और यदि हम जल्वाईवे की बात करते हैं तो जिसमें वर्षा है तापक्रम है आद्रता है और प्रकाश है यह सारे जो है अजयवी घटक आते हैं और यदि हम अब जयवी घटकों की बात करते हैं तो जयवी घटक में आप जैसे देख रहे हैं उत्पाद मेन की हम बात करते तो यह भी देख़ रहें आप पर लम्डी है भेड़िया है कि अगर थीसरे की बात करें तomo Bu Honda की बात करते बोट रहते है जो carrying Bacon के रहते हैं जो जो सकंडरी वाले कंजूमर को खाते यानिya को भूटा को खाते करते हैं इसमें सांप खेर रिधार में शीयर कि और भी इसमें नहीं है तो सनप्चना रूप से देख रहे हैं अब अगर हम आगले की बात करते हैं तो न हच्वाल अब अब जैंग कि वे तो उह कर से करबनी घंड कर्बन है व्हाइड़ेट तोटो उनको बनाने वाला कौन है और एक system की हम बात करते हैं तो system में क्या चाहिए से मिलती है और वातावरण में उपसित रसानिक पदार्थों से मिलती है, तो किसी भी सिस्टम का जो उर्जा का स्रोत होता है, वो तो सूर्य होता है, एक तो दूसरा होता है, रसानिक तत्व होते हैं, जो ये मिलकर जो है, उर्जा के लायक भोजे पदार्थ बनाते हैं, तो ये कार्बनिक घटक हो गए, फिर दूस तो यह अकारविनिक तत्व जो है इस प्रकृति में हमेशा बने रहते हैं, वो कैसे बने रहेंगे क्योंकि इनका एक सैकल चलता है, सैकल मतलब वाटर सैकल आपने नाम सुना होगा, ओक्सिजन सैकल नाम सुना होगा, क्योंकि यह जहां से शुरू होते हैं फिर वहां वापस आते हैं मतलब ऑक्सिजन यूज हुई तो फिर से वो कई सारे सिस्टम से होकर वापस वातावरण में आ जाती है, कैसे और सारे चक्र चलते हैं उसको हम आखरी में इसका डील करेंगे, तो यह जो अकारवनिक तत्व हैं वो हमेशा उनकी मात्रा जो है पर्यावरण में बनी परभावित करता है, तो यह भी मेटर करता है, तीसरी बात हम करते हैं, जैविक में यह से हम उत्पादक की बात करधा है, तो फिर सापध की बात कर रहे हैं Iss agric plant, आपने कुछ ऐसे पौधों का भी लुग नाम तॉना होगा, जैसे अमरबेल है, अमरबेल जो है वो रजी तो यह जो हरे पेड़ पौदे हैं वो कैसे प्रकास अंचलेशन के क्रिया करते हैं आप यह भी प्रक्रिया को आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा यह सूरिकी उर्जा लेते हैं जिसमें उर्जा मुख्य भाग होती है और यदि इसके कारवनिक तत्वों की बात करते हैं तो कारवन डायक्साइड रहता है और पानी रहता है कारवन डायक्साइड को वातवरन से लेते हैं और पानी को नीचे जमीन से लेते हैं तो इन दो कारवनिक तत्वों की उपस्थती के साथ सूरिकी उर्जा जो है वो प्रकास अंचलेशन की क्रिया वो करते हैं और फि जो भी भोजन आप यूज करते हैं उससे आपको एनर्जी मिलती है तो उत्पादक हो गए ये प्रकास इंसलेशन की क्रिया के द्वारा कार्वनिक पदार्थ को बनाते हैं और साथ में आप जानते हो कि अक्सिजन भी इस प्रक्रिया में रिलीज होती है जो सारे जीवों का प्राण आधार है जीवन धार है यानि ऑक्सिजन के जरिये ही जो अन्य जीव है वो जीवित रहते हैं तो ये उत्मादक हो गए अब दूसरी बात करते हैं उभभोकता की उभभोकता में आप जैसे देख जानते होंगे खरगोश है भेड़ है बकरी है घोड़ा हाथी यह सब जो है वनस्पतियों के पौधे के भाग यां पत्यों को खाते हैं तो प्रात्मी को भोगता हो गए फिर है दृतिय को भोगता की बात करते तो दृतिय को भोगता जो है वो प्रात्मी को भोगता को खात जिसमें साप, सीम, बाज, गिद्ध आते हैं ये सेकेंडरी लिवल के कंज्यूमर को खाते हैं अब हम बात करें अभगटक की तो अभगटक जो है जो डिकम्पोजर होते हैं और जिसमें आप देख रहे हो एक्जामपल देख रहे हो जैसे ये कवक है और जीवानू है ये भी ह तो उसके बाद उनका क्या होगा तो वो धीरे धीरे आप जानते सड़ना स्टार्ड होते हैं प्रारम होता है और फिर वो सड़ाता कौन है यह बैक्टिरिया होते हैं और कवक होते हैं चीशचा इसको सड़ाकर उनके जो मूल भुष तत्व है उसको सवतंत्र करते हैं वातावरण थल्प्ण की तो यह बनी हुई है प्रोटीन कार्वोहाइड लिपिट की बनी हुई है अब प्रोटीन कार्वोहाइड लिपिट की बात करें तो जो का बेसिक स्ट्रक्चर है उसमें कार्वोन होगा हाइड्रोजन होगा ऑक्सिजन होगा नैट्रोजन होगा सलफर होगा केल्शियम होगा तो यह सब जो है जो को इसका र souvenir ह मुल्भूत तट्वा स्वतंत्र करने वालाixíव को तो इसका ड।ोंड घटान करते क्ये और आप MR हो जाते हैं indeed 오늘 पारितंत्र में और सब्सक्राइब हो जाते हैं और वह जो पौधों को जरूरी तत्व चाहिए रहते हैं यह सब उनको जरूरी चाहिए रहता है बढ़ने के लिए तो जब वो ग्रोथ करते हैं और फिर आगे उन्हें प्रकास अंस्टेशन की क्रिया होती है तो इस तरह से अब देख रहे हैं कि यह पौधे जो है कार्बनिक पदार सब्सक्राइब करते हैं यह उनका चक्र चलता रहता है तो एक इको सिस्टम में आप जैसे देख रहे हो जैविक घटक है और अजैविक घटक है इनका आपस में संबंध है कैसे संबंध है जैसे जैवीग घटक हैं वह पढ़ है पेड़ पौधे कैसे अपना भोजन बना रहे हैं सुरे के प्रकास से बना रहे हैं और साथ में अकार्वनिक तत्वन को जरुत पढ़ रहे हैं सी ओटू और एच्टुगो की इस तरह से कार्बिनिक वदार्त बना रहें कार्बिनिक वदार्त जीव खा रहे हैं जीव की जब डैथ हो रही है तो डिकम्पोजेशन हो रहा है तो इस तरह से यह पूरा साइकल चलता रहता है और एको सिस्टम में यह एक दूसरे को देखते हैं तो यह भी पारस्तितिक तंत्र है तो चोटी जिबून से लेकर व्रिक्ष और ऐसे ही बहुत बड़े बड़े सागर और पहाड परवत जंगल यह सब जो हैं पारस्तितिक तंत्र के अंतरगत आते हैं यानि चोटी बून से लेकर एक बहुत बड़ा विशाल जो तो एक पारस्तितिक तंत्र हो सकता है और ऐसे ही बड़े विशाल जो जगह होते हैं जिसको हमने पहले भी बात की थी उसको हम बायोम कहते हैं तो ऐसे जंगल है बहुत बड़ा जंगल होता है तो वो भी एक बायोम है और सागर है तो वो भी बायोम है हलाकि हैं वो एक पारस् तो सीमा एक पारिस्थितिक तंत्र की दूसरे पारिस्थितिक तंत्र से ऐसे बिलकुल कोई एक बाउंडरी नहीं है कि वो उससे अलग होता है बलकि एक पारिस्थितिक तंत्र के जो उभोगता होते हैं वो दूसरे पारिस्थितिक तंत्र में भी चले जाते हैं उभोगता हो स तो एक पर्टिकुलर कोई बाउंडरी ये कोई सीमा नहीं होती है और ये एक पारितंत्र के जीव एक दूसरे में आते जाते रहते हैं अब एक हम एक्जामपल देखते हैं तालाप का या जील का जिसके जो भोकता है वो क्या होंगी मचलिया ही होंगी लेकिन हो सकता है उस जील में उस तालाप के किनारे में कुछ पक्षी भी आ जाएं और वहां की मचलियों को खाने लगे या वहां के जली जीवों को खाने लग और वहां जो छोटे-छोटे कीट है या केचवा को खा रहा है तो इससे भी आपको समझ में आ रहा है कि कोई एक पर्टिकुलर सीमा नहीं रहती है एदि हम एक और एक्जाम्पल की बात करते हैं साइबेरियन क्रेंस यानि सारस जिसको हीम सारस भी कहा जाता है और भरतपुर में यह जो है जो राजिस्तान में है अभ्यारन है तो यह साइबेरियन क्रेंज उनी mamis जो सभड़ी तो वहां से यह इसमयर अभरच जगां में आते हैं जोसी जह सीन में मजोप से उना हैं। पढ़ती है तो वहां वो जीवित नहीं रह सकते तो इसलिए वो प्रवासी के रूप में राजिस्थान में आते हैं वहां पर मार्च तक रहते हैं और फिर अपने पारितंत्र में वापस लोट जाते हैं तो इसका मतलब आप समझ रहें कि यह कुछ समय के लिए आते हैं सीमा नहीं होती है एक परितंत्र के जीव दूसरे में जाते हैं तो यह सीमा की बात हुई अगर हम इसके प्रकार की बात करते हैं यानि इसके पैटन की बात करते हैं तो आप जैसे इस चार्ट में देख रहे हो कि दो इसके प्रकार हैं एक है प्राकृतिक और दूसरा आप देखे ही Ryutrim को में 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 मतलब मनुश्य के द्वारा बनाये गया यह पर सितिक तंत्र है तो पहले हम प्रस्तितिक तंत्र की बात करते हैं जिसमें आप देख रहे हो इस थली है इस थल में रहने वाले जो भी परस्थितिक तंत्र होंगे उसकी बात करते हैं तो पहले आप देख रहे हो घास के मैदान का परस्थितिक तंत्र फिर आप देख रहे हो वन परस्थितिक तंत्र फिर आप देख रहे हो मरस्थली परस्थितिक तंत और फिर देख रहे हैं परवतिय पारस्तितिक तंत्र और टुंड्रा पारस्तितिक तंत्र तो ये क्या हो गए इस थली पारस्तितिक तंत्र अब हम दूसरी बात करते हैं प्राकृतिक में एक हो गया इस थल दूसरा हो गया जली अब जली में भी आप देख रहे हैं कि दो इसक कि पानी में लवन नहीं होता है तो इसको क्या कहते हैं फ्रेश वाटर कहते हैं स्वच्छ जली कहते हैं तो इसके क्या क्या एक्जामपल होंगे जहरना है नदी है तालाव है दल दल है यह जील है तो यह स्वच्छ जली परसिदिक तंतर के उधारन हो गए दूसरा यदि हम ब जानते हो थोड़ा चोटा होता है और महासागर आपने पांच महासागर पढ़े होंगे तो बहुत विशाल काई बड़े से रहते हैं तो यह होते हैं समुद्र जलिये तो इस तरीके से हमने इनके प्रकारों की बात की अब हम एक करके पर्टिकुलर एक परितंद्र यानि एक परसितिक तंद्र कैसा होता है उसके कौन से उत्पादक होंगे अब हम पहले प्रकार वनुका पारिस्तित्यी तंत्र, उसमें कौन-कौन से जैविक और अजैविक घटक आएंगे, उसको हम देखते हैं. तो यदि हम वन के परिस्तित तंत्र की बात करते हैं तो इसमें बहुत बड़े विक्षित और बहुवर्शी वरिक्षा आते हैं और ऐसे यदि वन देखा जाये तो प्रिथिवी का कुल 40 प्रतिशत भाग जो है इन्हीं वनों से आच्छा दित है अब इसमें अजय भी घटक क यह आफ सबस्क्राइब कर आए और यह सब्सक्रावड माद सबस्क्राटीन सब्सक्राइब नेए하게ं योग। बोज़ बदार्थ भानाय यानी कार्बनीक पदार्थों को बनाते हैं तो हरी पौदे क्या करतेignon सबसे पहले करभनेक पदार्थों को सूरी से ओरजा लेकर प्रकांसर ही को इसलाइशन की किया के द्वारा धें जो यह ऊर्जा का सइर Iya अब। इनके द्वारा जो है जैवी घहटकों के द्वारा जैविक घहटक जिसमा सब से पहले आता है उत्पादक उत्पादक में हमने बात की सभी हएं पेड़ पौदे तो सबसे पहले हरे पौधे उत्पादक आते हैं जिसमें उन्होंने क्या किया कार्भाइड वगर बना लिया इसके बाद यदि हम दूसरे लेवल पर देखें उत्पादक तो उत्पादक में यदि हम अलग-अलग वन की जगह की बात करते हैं तो कौन-कौन से पौधे वहां पाए जाएंगे क्य आनना जरूरी है क्योंकि हम 12 लेवल पर यह पढ़ रहे हैं तो पर्टिकुलर वहां की स्पिशिस का भी जो है वो नौलेज होना जरूरी है और मेंशन करना जरूरी है तो यदि हम उत्पादक कौन-कौन से वहां की बात करते हैं तो वहां ट्रॉपिकल डेसीडिवस फॉरे या अधि यह बड़े-बड़े व्रिक्ष पाए जाते हैं यह टैंप कौनिफेरस्ड की बात करते हैं तो वहां पेविश पीसी है पाइन शडरास है जोनिपेरस तो यह हो गया सेकेंड लेवल का टैंपरेट कॉनिफेरस फॉरेस्ट में थर्ड की बात करते हैं तो टैंपरेट डेसिडिवस फॉरेस्ट जहां क्वेरिकस थूजा एसर और पीसिया यह बड़े-बड़े विक्ष मिलते हैं तो यह उत्पादक जो हैं वो क्या करेंगे उत्पाद बनेंगे यानि कि कार्बनिक पदार्थ बनाएंगे अब दूसरे लेवल पर क्या आते हैं जैविक घटक में उभोब्वता होता है तो प्रात्मिक लेवल पर यहां पर कौन-कौन मंंख़न से जीव हूंगे तो उसको भी देखते हैं तो छोटे छोटे जैसे जीव हैं मकडियां हैं बीटल्स हैं बक्क सबीट्स हैं यह जो हैं यह जो हैं थोड़े बड़े हैं घंफ पौदस्जप सनने पाणेяти लोगों को खाते हैं तो यह सभी प्रात्मी को भोगता कैसे कौन सी केटिगरी में आ जाते हैं शाकहारी में आते हैं तो यह क्योंकि हम वन के पारसितिक तंदर की बात करने तो यह सब मेंशन करना जरूरी है तो आप आगे करेंगे फिर हम सेकेंडरी कंजूमर की बात करते हैं तो यहाँ पर जो दृतियक भूगता होते हैं और मानसा हरी में क्या आता है जैसे साप है गिर्गिठ है लोमड़ी है हो सकता है साप जो है वो घास के परस्तितिक तंत्र में वो तृतियक में आ जाए करते हैं कि यहां पर इंखे को हैं वह सकता है घृत्युक्ता है जो सर्वोच मांसहारी होते हैं यह हैं तुर द्वित्याक जीना हो सरव्बहु कर्णा कि निर्भर रहते हैं भोजन के- शैते केीक लिए तो यह सील, बाज, चीता, शेर आदी आते हैं और यदि हम यहाँ पर Decomposer की बात करें यानि अभगटक की बात करें तो हमने पहले भी बात कि थी कि जीवानू और कवाग जो है वो अभगटक होते हैं तो अगर हम पर्टिकूलर जीवानू की बात करते हैं वह है एक्टिनो माइसिटी और स्ट्रेप्टो माइसिस यह जीवाडू है जो अब घटन करते हैं पौधों और जीवजनतों के मृत पदार्तों का एवं सडे गले पदार्तों का अब घटन करके उनकी जो तत्व हैं उनको वूल भूत रूप में वापस करते हैं यह वह वाता तो यह जो जिवानू और कवाख हैं यह क्या करते हैं अब घटन का काम करते हैं तो अब आपने यह पूरा वनका पारस्तिक तंत्र में पढ़ा कि अजयविक घटक कौन से हैं अजयविक घटक लगभग सभी जो भी पारस्तिक तंत्र आएंगे वह लगभग यह जाएगा क्या बदलते रहेगा उत्पादक हो सकता है बदले मतलब पेड़ पौधों के जो इस्पीशेज है वो बदल सकती है जीव जन्तों के जो प्रकार है यानि जो टाइप से उनकी स्पीशी से वो बदल सकती है लेकिन अगर अजयविक घटक की बात आती है तो लगभग सब स्पान रहेगा तो और जयविक घटक है फिल जयविक घटक में हमने बात की मैं बात की उत्मादक कौन-कॊंसी होंगे वह भोकता में हमने बात की कि primary secondary लेवल पर कौन से उभोकता होंगे और अब घटक की भी बात करें तो वो भी लगभग सब जगण शमान रहते हैं लेकि कुछ का नाम हमें याद जरूर होना चाहिए तो यह हो गया अपना पहला वन का पारसितिक तंत्र की बात हो गई अब हम घास के पारसितिक तंत्र की बात करेंगे